एमएलए शकील अहमद खान के नेतृत्व में एक डेलीगेट पहुंचा बिहार शरीफ के सोगरा हाई स्कूल। इस मौका पर एमएलए इजहारुल हसन, एमएलए सऊद आलम, पूर्व विधायक पप्पू खान शामिल थे, जहां इन लोगों ने मदरसा अजीजिया और सोगरा कॉलेज का निरीक्षण किया। वहीं सोगरा वक्फ स्टेट के मोतावल्ली मोख्तारुल हक, नायब अव्वल छोटन बिहारी, सोगरा हाई स्कूल के अध्यक्ष सुल्तान अंसारी, सचिव आफ्ताब आलम, प्रिंसिपल शाहीना नाज, फुजैल गिलानी इत्यादि उपस्थित थे। पटना सिटी में बीजेपी नेता के घर पर फायरिंग, घर के छज्जे में लगी गोली, दहशत में परिवार। दरभंगा में बारिश के लिए मांगी गई दुआ, इस्तिस्का की नमाज के लिए जुटे कई गांव के लोग। मौलाना मुफ्ती ने कहा, इंसान से लेकर पशु पक्षी सब परेशान। बेऊर जेल से सुबोध ने रची तनिष्क लूट की साजिश, साठ दिन पहले प्लानिंग, जहां जहां सीसीटीवी वहां नहीं रुकते थे बदमाश। पूर्णिया के तनिष्क शोरूम में हुई तीन करोड़ सत्तर लाख की डायमंड लूट मामले में पुलिस ने चार लाइनर को गिरफ्तार किया है। सभी ने लूट में शामिल मुख्य साजिशकर्ता और लूटकांड को अंजाम तक पहुंचाने वाले बदमाशों के नाम और एड्रेस भी उगल दिए हैं। बिहार में पटना गया रेलवे ट्रैक पर जेसीबी मशीन फंस गई, जहां बुधवार को जहानाबाद जिले के मखदुमपुर वनावर कोटेश्वर नाथ धाम मुस्सी हॉल्ट पर एक बड़ी दुर्घटना होने से टल गई। इस रेल हादसा से बचने के लिए काफी देर तक अफरा तफरी का माहौल बना रहा।
अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।